नमस्कार मेरा नाम निशा उज़ा है आप डिटी डबली ट्वैनिफोर निउस देख रहे हैं बिहार में ऐसे तो बहार है लेकिन महिलाओं पर आपदा हजार है अब आपको ऐसा लग रहा होगा कि हम ऐसा क्यूं कह रहे हैं तो वो इसलिए क्योंकि बिहार में आए दिन महिलाओं के साथ छेड़ खानी, दुशकर्म और दुशकर्म करने के बाद हत्या आम बात हो गई है ताजा ताजा मामला मुजफर पुर का है बिहार में आम लड़किया की सुरक्षा तो दूर की बात यहां तो महिला दरोगा ही सुरक्षित नहीं है उसके साथ छेड़ खानी की जा रही है, बत्तमीजी की जाती है और उसके बाद वो भी कम पढ़ जाये तो मार पीट भी किया जाता है सरकार से सवाल यह है कि यह कैसी सुसाशन की सरकार है, जहां महिलाएं हर दिन प्रतारित हो रही है आम महिलाओं की बात तो दूर है, यहां जो महिला आम लड़कियों की सुरक्षा करती है वो भी राजे में सुरक्षित नहीं है बिहार में महिलाओं के साथ तेजी से बढ़ती अपराधी घटनाय थमने का नाम नहीं ले रही है राजके अंदर आम युक्ती और महिला की सुरक्षा तो दूर की बात यहां तो पुलिस ठाने की महिलाओं के साथ ही छेड़ खानी, बत्तमीजी, बत्सलू की और उसके बाद मारपीट हो रही है पीडित महिला दरोगा ने मीडिया को बताया कि किस तरह उनके साथ पुलिस कर्मीयों ने थाने में बारबरता और बेशर्मी की सारे हदे पार करने का आरोप लगाया है और उसके बाद उन्होंने कहा कि जब वो अपने पती के साथ वहाँ पहुँची तो उनके साथ और उनके पती के साथ मार्क पीट भी की गई पीडिता दरोगा का ये भी कहना है कि जब इस मामले में वो शिकायत को लेकर के मुझफरपूर के SI से मिलने गई तो उन्होंने टाइम नहीं दिया वो शिकायत के लिए खड़ी रही लेकिन उसके ओर से कोई पहल नहीं की गई जब मुझफर पूर्प में पुलीस अधिक्षन से बातचित की गई तो उन्हें ने कहा कि मामला संग्यान में आया है घटना की छानबिन की जा रही है आईजी को भी इस मामले की जानकारी दे दी गई है घटना ये है कि 30 तारीकों मेरे साथ मारपीट हुई और मेरे हस्बेंट के साथ भी मारपीट हुई है हम लोगों को इस तरीके से गाली गलोश दे के वहाँ पे बेजज़त किया गया है इसी के लिए मैं हर जगा जा जा के नयाई की उमीद कर रही हूँ अब मैं आगे उमीद कर रही हूँ कि आगे मुझे क्या नयाई मिलेगा आरोप ये लगाए कि मुझे मेरी लज्जा भंग की गई है मुझे पूरी तरीके से सारेरी कौमानसिक पीड़ा दी गई है मेरे साथ मारपीड की गई है मैरे लिए महिला सपोर्ट करें क्यूंकि मेरे साथ अन्याय हुआ है अगर हम इस डिपार्टमेंट से जुड़े हैं तो हम सब सीनियर बर्यपद आदिकारी से उमीद कर आए वो लोग मुझे सहयोग करें मेरे साथ अगर इस तरह का अन्याय हुआ है तो इस अन्याय के विरोध कारवाई की जाए तो अभी तो मैं इसे की परकिरिया में लगी हुई हैं अभी मैं अब थाना में गई थी तो मैं महां पर अपना संझ्ञान दे रही थी अपना वैयान दे यही था कि वो लोग इंटेंशनली इस चीज को कर रहे थे पता नहीं उन लोगों क्या मुझसे प्रॉब्लम है, मैं पूरे एक महीने से जादे से गायब थी बिना सूचना के तो अभी तक मुझे सोकाच क्यों नहीं दिया गया, क्यों मेरे काउंट में सेलरी आ रही है, क्योंकि इसका मतलब मैं ड्यूटी पे उपस्तित हूँ, अब कुझे इस तरह की मानसिक पीटा दी जाड़ी, क्रोना का इलाज मेरे जहां हुरा चाहिए, वहां करा गया था, सदर होस्पीटल में ऐसे में सवाल ये उठता है कि क्या बिहार में आम लड़कियों के साथ साथ, आम लड़कियों की रक्षा करने वाली महिला दरोगा, महिला पुलिस भी सुरक्षित नहीं है, हाला कि ये कोई पहली बार नहीं है जब बिहार में ऐसा मामला सामने आया है, जहां पे महिला दरो पानी दुशकर्म और बद्तमीजी को अपनी नियती मान कर चुप बैठे या फिर अवाज उठाए आखिर कब तक लड़किया यूहीं शिकायत दर्ज करवाती रहेगी और लोग खबर सुनकर चुप होते रहेंगे आप DTW News देख रहे थे मेरा नाम निशा था और इस तरह की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रही है हमारे साथ अगर आपने अभी तक हमारे चानल को लाइक नहीं किया है तो फेस्बुक पर लाइक कर लीजे और यूट्यूब पर सब्सक्राइब भी कर दिजेगा बहुत बहुत शुक्रिया